नमस्कार दोस्तों, मेरे इस नए वीडियो में आपका स्वागत है। bollywood की शादियों के सच को बेनकाब करने के सिलसिले का ये पांचवा पार्ट है। पिछले वीडियो में मैंने गलती की थी कि सलीम खान की हेलेन से शादी का साल गलत बताया था। सब्सक्राइबर्स ने कमेंट करके मुझे याद दिलाया कि वो साल उन्नीस सौ चौवन नहीं बल्कि उन्नीस सौ चौंसठ था, यानी 1964 था। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो पिछले वीडियो के आखिर में मैं बात कर रही थी स्टार राइटर और फिल्म मेकर अनुराग कश्यप की। मुझे तो वो इंसान काफ़ी अच्छा लगता था जब वो राइटर था और लड़ाई करके फिल्में छोड़ दिया करता था। बड़ी बड़ी फिल्में उसने बीच में छोड़ दी, जैसे संजय गुप्ता की मुसाफिर, उस वक्त वो काफ़ी बड़ी फिल्म थी। वो अपनी शर्तों पर फिल्में लिखता था, अपने उसूलों पर काम करता था और जब डायरेक्टर बना तो भी अपनी शर्तों पर ही काम किया उसने। तो एक्टर राइटर से फिल्म मेकर बना अनुराग कश्यप बहुत ही रोमांटिक आदमी था और है, उसे शादी से क्या ही फ़र्क पड़ना था। अनुराग ने पहली शादी 2003 में bollywood में स्ट्रगल के दौरान फिल्म एडिटर आरती बजाज से की थी। दोनों की एक बेटी भी है। जब अनुराग का करियर चमक गया तो उसके नए रिश्ते बनने लगे। इन बड़े डायनेमिक लोगों को एक शादी स्ट्रगल के लिए चाहिए होती है, फिर सक्सेस के बाद दूसरी। लोग कहते हैं कि हम ग्रो हो गए हैं, हम इवॉल्व हो गए हैं, पहले वाले पार्टनर से वेवलेंथ मैच नहीं करती वगैरह वगैरह। ये सब बहाने हैं, इनको वैरायटी चाहिए होती है, ये बोर हो जाते हैं पिछले रिश्ते से। अनुराग शराब तो पहले से ही बहुत पीता था, लेकिन फिर शराब की लत बढ़ती चली गई थी। काम भी वो पागलों की तरह करता था। खुद को रात भर कमरे में बंद कर लेता था और सुबह तक फिल्म की स्क्रिप्ट का ड्राफ्ट तैयार करके निकलता था, जिसमें दूसरों को हफ्तों और महीनों लगते हैं। एक बार पता चला था कि उसका छोटा सा स्कैंडल एक बड़ी bollywood हीरोइन से भी हुआ था। हीरोइन उन दिनों सिंगल थी और अनुराग शादीशुदा था। अनुराग उस वक्त शूल फिल्म के डायलॉग्स लिख रहे थे, जिसे प्रोड्यूस किया था राम गोपाल वर्मा ने। आरती स्कैंडल से इतनी परेशान हुई थी कि वो घर छोड़कर चली गई थी। अब इसका अंजाम क्या होने वाला था? सिर्फ तलाक ही होना था। 2009 में उसकी पत्नी आरती ने भाई साहब की आशिक मिजाजी से तंग आके तलाक ले लिया। फिर अनुराग की लाइफ में आई बड़े पाउट परफेक्ट होठों वाली फ्रेंच लड़की कल्कि कोचलिन। कल्कि के फ्रेंच माँ-बाप ने हिंदू धर्म अपना रखा था और पौंडीचेरी में बसे हुए थे, अभी भी हैं। ज़्यादातर Filmmakers की तरह अनुराग कश्यप भी अपनी लीडिंग लेडीज़ में बहुत इन्वॉल्व होके काम करते हैं, ऐसे कि पता ही नहीं चलता कि कब करीब आ गए। कल्कि को लेके उन्होंने गर्ल इन येलो बूट्स और फिर देवडी बनाई थी।
दोनों ने 2011 में शादी की और चार साल बाद 2014-15 में तलाक ले लिया। कल्कि से भी उसका रोमांटिक मिजाज बर्दाश्त नहीं हुआ था, या कहें कि अनुराग उसके कंट्रोल में नहीं आया। एक तो वो दिल फेंक इंसान, फिर कल्कि ज़रा कंट्रोल फ्रीक थी। वो अनुराग को अपने हिसाब से ढालना चाहती थी। वो अक्सर कहती थी कि उसे अनुराग का वड़ा पाव खाना पसंद नहीं है, जबकि अनुराग कहता था कि संघर्ष के दिनों में वो वड़ा पाव खा के ही गुजारा करता था। दोस्तों, वड़ा पाव मुंबई का प्रसाद है। मैंने भी संघर्ष के दिनों में वड़ा पाव खा के ही दिन गुजारे थे। तो दोनों की पर्सनैलिटी में ही बुनियादी फ़र्क था। अक्सर औरतें सेल्फ मेड कामयाब आदमी से शादी करती हैं, फिर उसके अतीत को रिजेक्ट करने लगती हैं, उसे अपने स्टेटस के मुताबिक बनाने की कोशिश करती हैं। और अनुराग कश्यप तो बहुत ही ज़मीन का इंसान है और वो वैसे भी एक रिश्ते में टिकने वाला नहीं था। 2012 में आई गैंग्स ऑफ वासेपुर में अनुराग ने ब्रेक दिया था एक नई एक्ट्रेस humaqurashi को। हुमा से अनुराग की काफ़ी करीबियां बढ़ गई थीं। हुमा अनुराग पर बुरी तरह फिदा थी। याद रखिए, तब अनुराग अपनी बीवी नंबर दो यानी कल्कि से शादी में था। उस वक्त मीडिया रिपोर्ट्स में ऐसा दावा किया गया था कि दोनों का एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा है, लेकिन दोनों ने ही अपने रिश्ते को कभी भी सार्वजनिक तौर पर स्वीकार नहीं किया। सुनने में आया कि अनुराग की नज़दीकियां गैंग्स ऑफ वासेपुर की दूसरी हीरोइन ऋचा चड्ढा से भी थीं, लेकिन वो खुद ही मीडिया को गलत इंप्रेशन देती थी, जिससे उन्हें शक हो और वो खबरों में गॉसिप के कॉलम में बनी रहे। अब जहां उसको मालूम है कि मीडिया इंतज़ार कर रहा है, तो वो जानबूझकर अनुराग के साथ उसकी गाड़ी से आती थी, जिससे मीडिया देखे और चटपटी खबरें छापे। दोस्तों, कई नई एक्ट्रेसेस Filmmakers से या स्टार्स से अपने लिंकअप खुद कराती हैं, खुद अपने बारे में अफवाह उड़ाती हैं और फिर मीडिया को दोष देती हैं कि हमको परेशान कर रहे हैं, हमारा लिंकअप कर रहे हैं, मेरा नाम ख़राब कर रहे हैं। दरअसल उन्हें ये चाहिए होता है कि वो गॉसिप्स के कॉलम्स में जगह बनाती रहें। फिर इकतालीस साल के अनुराग कश्यप का दिल अपनी फिल्म बॉम्बे वेलवेट की 18 साल की असिस्टेंट डायरेक्टर शबरीना खान पर आ गया। दोस्तों, आपने जगजीत सिंह का एक गाना सुना है जिसके बोल हैं, न उम्र की सीमा हो न जन्म का हो बंधन। तो उसको bollywood के लोगों ने अपनी ज़िंदगियों में एकदम साकार कर रखा है। ये उम्र का फासला मानते ही नहीं है और नई गर्लफ्रेंड या बीवी तो हमेशा बहुत छोटी ही होती है। अनुराग का लव अफेयर 21 साल छोटी लड़की शबरीना के साथ शुरू हो गया था और इसके बारे में उसने खुलकर इंटरव्यू दिए थे। तब वो रोज़ जिम जाने लगा था, फिट होने की कोशिश कर रहा था। क्या करे, उम्र का फासला ही इतना ज़्यादा था, वो उसे मैच करने की कोशिश कर रहे थे।
ये लोग कहते हैं age is just a number, लेकिन इंसान कितना भी मेंटेन कर ले, कितनी भी एंटी एजिंग ट्रीटमेंट ले ले, लेकिन बायोलॉजिकल एज तो होती है ना। तो दोनों में जनरेशन गैप था। लेकिन फिर शबरीना के माँ बाप ने बेटी के भविष्य को देखते हुए उसे देव डी के मेकर से अलग कराया। पिछले दो सालों से अनुराग अपने से 24 साल छोटी असिस्टेंट डायरेक्टर शुभ्रा शेट्टी के साथ लिव इन रह रहा है। आमिर की तरह अनुराग कश्यप भी अपनी दोनों एक्स पत्नियों से बहुत दोस्ताना रिश्ते रखता है। पहली पत्नी आरती बजाज उसकी सारी फिल्में हमेशा से आज तक एडिट करती है। इक्यावन साल की उम्र में अनुराग ने हाल ही में खुलासा किया कि उसे दो हार्ट अटैक्स आ चुके हैं और वो शराब की लत छुड़ाने के लिए रिहैब सेंटर भी गया था। नेटफ्लिक्स ने जब उसे एक प्रोजेक्ट से हटा दिया था तो वो डिप्रेशन में चला गया था। वो सुकेतु मेहता की मुंबई पर लिखी best book seller maximum city पर वेब सीरीज बनाने वाला था, लेकिन उसकी खराब फिल्म तांडव को देखकर नेटफ्लिक्स ने वो प्रोजेक्ट बंद कर दिया। आजकल उसकी फिल्म कैनेडी फिल्म फेस्टिवल्स में घूम रही है। तो मेरा ख्याल है अब वैसे भी वो इधर-उधर रोमांस बंद करके जिंदगी और सेहत के बारे में सोच रहा होगा। उसकी बेटी आलिया की उसके विदेशी बॉयफ्रेंड से सगाई हो गई है, जिसमें उसकी दोनों एक्स वाइफ्स आलिया की मां आरती बजाज और कल्कि शामिल हुए थे। दोस्तों, bollywood में एक्स वाइफ्स यानी पूर्व पत्नियां इतनी अच्छी दोस्त कैसे बन जाती हैं, ये मुझे अभी तक समझ में नहीं आया, क्योंकि असल में तो सौतनें एक दूसरे को खाने को दौड़ती हैं। आमिर और अनुराग कश्यप ही नहीं, किशोर कुमार की पहली बीवी रोमा गांगुली और चौथी बीवी लीना चंदावरकर दोनों एक दूसरे के साथ पार्टियों में जाती थीं गले में हाथ डाल के। और पता है ये दोनों एक दूसरे को कैसे इंट्रोड्यूस कराती थीं? लीना ने ही मुझे एक इवेंट में बताया था कि उसने किसी से पार्टी में रूमा और अपनी तरफ इशारा करके कहा था कि फर्स्ट एंड फोर्थ, यानी पहली और चौथी पत्नी। खैर, किशोर कुमार के रोमांस के किस्से तो विस्तार से मैं किसी और वीडियो में आपको बताऊंगी। म्यूजिक से जुड़े लोगों के लिए तो मुझे एक अलग से वीडियो बनाना पड़ेगा। तो अनुराग कश्यप से मुझे याद आई फिल्म मेकर राम गोपाल वर्मा की। अनुराग जिनकी ब्लॉकबस्टर फिल्म सत्या के को राइटर थे, राम गोपाल वर्मा फिल्म मेकिंग का स्कूल रहे हैं। रामू जितने बड़े फिल्म मेकर रहे हैं, उनकी ज़िंदगी भी उतनी ही रंगीन रही है। जैसे कि वो खुद हैं, वैसे ही उनकी पहली ओरिजिनल ब्लॉकबस्टर हिंदी फिल्म का नाम भी था, यानी रंगीला। आज चाहे लोग रामू का मजाक उड़ाते हों, लेकिन जो मील के पत्थर उन्होंने हिंदी सिनेमा में गाड़ दिए हैं, उनके बाद वो कुछ भी करें, उनका योगदान हमेशा महान रहेगा। रामू ने 1989 में नागार्जुन को लेकर ब्लॉकबस्टर फिल्म शिवा से bollywood में कदम रखा था।
उन्नीस में एक और मील का पत्थर रंगीला बनाई। रंगीला से ही उनका रोमांस urmila matondkar से शुरू हो गया था और वही उनके डिवोर्स की वजह बनी। अब तो वो शादी के खिलाफ रोज़ एक नया बयान देते ही रहते हैं। दोस्तों, मेरा रामू से बतौर जर्नलिस्ट एक बहुत अच्छा रिश्ता था। एक पत्रकार के तौर पर मैं लोगों का विश्वास जीत लेती थी और उसे हमेशा कायम रखती थी, चाहे कुछ भी हो जाए। किसी के विश्वास से मेरे लिए कोई स्टोरी बड़ी नहीं होती थी। और वो भी ये जानते थे कि मैं एक बहुत ही ईमानदार जर्नलिस्ट हूँ, तो वो फालतू की खबरें, फ्रॉड और पैसा लेने वाले तथाकथित बिहार के फ्रीलांसर पत्रकार सुभाष के झा को देते थे और ऐसे दूसरे रिपोर्टर्स भी थे और सच्ची खबरें मुझे देते थे। दोस्तों, आप गूगल पर जाकर Amrapali Sharma मुंबई मिरर टाइप करेंगे तो कई सारी स्टोरीज आपको सर्च में मिल जाएंगी। bollywood से मैंने यही कमाई की, लोगों का प्यार, कभी-कभी गुस्सा और उनका विश्वास। तो हम बात कर रहे थे रामू की आशिकी की। रामू फिल्मों में आने से पहले ही urmila matondkar के हुस्न के बुरी तरह दीवाने थे। रामू मानते हैं कि श्रीदेवी की खूबसूरती के लिए वो जवानी के दिनों से ही बहुत ज़्यादा हद तक पागल थे, इस हद तक कि वो उनके घर के बाहर खड़े होकर उनकी एक झलक पाने के लिए इंतज़ार करते रहते थे। और जब श्रीदेवी ने शादी कर ली तो वो बोले कि बोनी कपूर ने श्रीदेवी का करियर बर्बाद कर दिया। ये सुन के बोनी कपूर को बहुत गुस्सा आया था। अपनी आत्मकथा guns and thighs story of my life में जिन थाइज का जिक्र रामू ने किया है वो श्रीदेवी की थाइज थीं। उसमें उन्होंने एक चैप्टर उर्मिला पर भी लिखा है। उर्मिला का जादू उनके सर पर सवार था। अपनी किताब में उन्होंने लिखा है कि उर्मिला एक पेंटिंग थी, मैंने उसे सिर्फ फ्रेम किया था। मैं उसके फेस से लेकर फिगर तक की खूबसूरती पर फिदा था। उन्होंने ये भी कहा कि कैमरे के लेंस से उर्मिला को रंगीला के सेट पर देखकर जो सिनेमैटिक हाई मुझे मिला वो कभी किसी और से नहीं मिला। लेकिन दोस्तों, मुझे यकीन है कि रोमांटिक हाई भी सबसे बड़ा उन्हें उर्मिला को देखकर ही मिला था। उर्मिला को लेकर उन्होंने सत्या, रंगीला, दौड़ और भूत जैसी कई यादगार फिल्में बनाई। तो दोनों का काम और रोमांस भी साथ-साथ चल रहे थे। रामू और उर्मिला की नज़दीकियां उनकी पत्नी रत्ना को रास नहीं आई। उनकी एक बेटी भी है, रेवती। एक दिन रत्ना रंगीला के सेट पर पहुंच गई और उर्मिला को उसका घर तोड़ने वाली, पति छीनने वाली औरत जैसे खिताबों से नवाज दिया। लड़ाई ने ऐसा रूप ले लिया कि उर्मिला को भी गुस्सा आ गया। बात इतनी बढ़ गई कि रत्ना ने उर्मिला को वहीं सबके सामने कस के एक थप्पड़ लगा दिया। उर्मिला शॉक्ड रह गई। सारे सेट पर सन्नाटा छा गया। रामू को बहुत बेइज्जती महसूस हुई। बात यहां तक गई कि रामू ने पत्नी को ही तलाक देके वापस हैदराबाद भेज दिया।
दोस्तों, रामू और उर्मिला के रिश्ते से जुड़ा हुआ अपना एक अनुभव मैं आपसे शेयर करती हूँ कि जब 2002 में वाशु भगनानी की फिल्म ओम जय जगदीश के लिए उर्मिला शूट कर रही थी तो मैंने इंटरव्यू में उससे सिर्फ राम गोपाल वर्मा का नाम ले दिया था और वो माइक फेंक कर उठ के चली गई थी। उन दिनों फिल्म प्रोड्यूसर्स फिल्म पूरी होने के बाद जब थोड़ा सा पैच वर्क रह जाता था तो मीडिया को बुला के लोकेशन पर इंटरव्यूज़ देते थे और कवरेज कराते थे। मेरा सवाल उससे ये था कि आपने अब तक रामू जी के साथ फिल्में की हैं और अब आप बाहर के डायरेक्टर्स के साथ काम कर रहे हो, तो बतौर एक्ट्रेस आपके लिए कैसा बदलाव है? लेकिन उसने पूरा सवाल सुना ही नहीं। रामू का नाम सुनते ही उसका मूड खराब हो गया और वो सेट छोड़ के चली गई। दोस्तों, उर्मिला और रामू का तो सीक्रेट अफेयर था, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर था, इसलिए बात समझ में आती है। लेकिन कई स्टार्स की ये अजीब बात है कि जब अफेयर चल रहा होता है तो बिना पूछे एक दूसरे के बारे में बात करने लगते हैं, रिश्ते को ब्रांड बना के बेचते हैं, एंडोर्समेंट डील साइन करते हैं साथ-साथ, और ब्रेकअप के बाद एक दूसरे का नाम भी नहीं सुनना चाहते। और मीडिया कुछ पूछे तो कहते हैं हमारी प्राइवेसी में दखल दे रहे हो, हमें परेशान कर रहे हो। ये डबल स्टैंडर्ड्स हैं इनके। ऐसा जॉन अब्राहम और बिपाशा बसु करते थे। फिर उर्मिला की दोस्ती कुछ सालों तक बांद्रा के एक बड़े ज्वेलर के साथ भी रही। वो वहीं बांद्रा के एक फ्लैट में रहती थीं। सालों बाद 2016 में जब उम्र ढलने लगी तो उर्मिला ने खुद से 9 साल छोटे एक कश्मीरी मुस्लिम व्यापारी और flop actor model Mohsin Mir Akhtar से शादी कर ली। इन दोनों ने पहले हिंदू रीति रिवाज से शादी की, फिर उर्मिला ने भी धर्म परिवर्तन करके इस्लाम अपनाया और दोनों ने निकाह किया। सबके साथ राम गोपाल वर्मा ने भी अपनी एक्स को शादी की बधाई ये कह के दी थी कि मैं उसे दिल से दुआ देता हूँ कि उसकी ज़िंदगी हमेशा रंगीली रहे। शायद इसीलिए ट्विटर ने अपना नाम बदल के एक्स कर दिया है कि लोग अपनी एक्सेस को बधाई और नाराज़गी सब एक्सप्रेस कर सकें। उर्मिला के बाद रामू की ज़िंदगी में कुछ और एक्ट्रेसेस आईं, जैसे अंतरा माली, निशा कोठारी। रामू ने सबके लिए बहुत कुछ किया और फिर तो नाम गिनने बंद कर दिए, लेकिन उर्मिला के जोड़ की कोई नहीं थी। उर्मिला की अदाकारी को भी जैसे रामू ने निखारा, किसी और ने नहीं। अब तो रामू ज़िंदगी के खूब मज़े ले रहे हैं। रोज़ उनकी लाइफ में नई नई हसीनाएं आती हैं। दोस्तों, इकसठ साल की उम्र में वो कभी किसी हसीना के पैर चूमते नज़र आते हैं तो किसी को कमर से कस के थामते हुए दिखाई देते हैं, किसी के साथ डांस कर रहे होते हैं। दोस्तों, मुझे याद है जब मैं कंपनी के लिए इंटरव्यू करने उनके ऑफिस गई थी तो उनके कैबिन में उनकी सीट के बिल्कुल पीछे दीवार पर दुनिया की सारी बड़ी-बड़ी सुपर मॉडल्स का black and white nude group photo लगा हुआ था। उसमें सिंडी क्रॉफर्ड, नोमी कैम्बेल जैसी सुपर मॉडल्स थीं।
दोस्तों, रामू आजकल फारिग बैठे हुए हैं तो वो सोशल मीडिया पर शादी के बारे में ज्ञान देते ही रहते हैं, शादी के खिलाफ बोलते रहते हैं और उनके विचार काफ़ी ओरिजिनल भी होते हैं। एक तो वो कहते हैं कि I hate marriage, दूसरा वो कहते हैं कि शादी से ज़्यादा तेज़ी से कोई चीज़ प्यार का मर्डर नहीं कर सकती, शादी एक जेल है। उनका ये भी कहना है कि सेलेब्स के तलाक नौजवानों को शादी के खतरे से आगाह करने का अच्छा ट्रेंड है। दोस्तों, ये सब रामू के विचार हैं आज की तारीख में, लेकिन कोई हैरानी नहीं होगी कि वो कल अगर खुद दूसरी शादी कर लें। खैर, bollywood की शादियों के सच की सीरीज़ के आज के एपिसोड में इतना ही। कई और मज़ेदार किस्से हैं इन bollywood वालों के प्यार, शादी और बेवफाइयों से जुड़े हुए। और दोस्तों, ड्रामा तो इतना है ना कि फिल्मों में क्या होगा। कहते हैं ना कि fact is more stranger than fiction. Bollywood stars और सेलेब्स की ज़िंदगी में भी इनकी फिल्मों से ज़्यादा ड्रामे हैं। मैंने इतने स्टार्स के बारे में आपको बताया, लेकिन ये ख़त्म ही नहीं होते। इतने हैं कि आप भी सुनते सुनते तंग आ जाएंगे। पहला एपिसोड बड़ा हो गया था तो मैंने उसे दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया था, लेकिन अब तो सीरीज़ ही बन गई है और ये पता नहीं कब ख़त्म होगी। तो इजाज़त दीजिए, और अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर कीजिए, कमेंट भी कीजिए और बताइए कि आप कहाँ से हैं। नमस्कार।